हरिओम दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम ग्रह गोचर और उनकी चाल में। दर्शकों, सूर्यदेव धनु राशि में प्रवेश करेंगे 16 दिसंबर को और 14 जनवरी तक यहाँ पर रहेंगे धनु राशि में। इसका आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है, इसकी चर्चा इस वीडियो के माध्यम से की जा रही है। कार्यक्रम शुरू होने से पहले हर बार की तरह एक जरूरी सूचना, यहाँ जो कुछ भी आपको बताया जा रहा है मात्र ग्रहों की गोचर गणना, और इसमें तो खास तौर पर सूर्यदेव के गोचर का ही फलादेश किया जा रहा है। यह किसी के जीवन में घटित हो सकता है और हो सकता है किसी के जीवन में घटित ना हो, क्योंकि व्यक्ति के जीवन में घटित होने वाली घटनाएँ उसकी अपनी निजी कुंडली में मौजूद ग्रह योग और चल रही दशाओं, अंतर्दशाओं के साथ साथ वार्षिक कुंडली के योगों पर और उसके अपने स्वाभाविक कर्मों पर आधारित होती हैं। इसीलिए इसे अंतिम सत्य के रूप में लेना आपकी अपनी सूझबूझ और अपने विवेक पर निर्भर करता है। छह दशकों शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मेष लग्न मेष राशि की। भाग्य स्थान पे यह गोचर होने वाला है और बड़ा ही सुंदर योग बनेगा। धर्म में खास तौर से वृद्धि होगी, नैतिक मूल्यों में वृद्धि होगी, बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद और सानिध्य प्राप्त करेंगे। पिता के साथ आपको अच्छा व्यवहार बनाए रखना है, जिससे आपका समय, यह जो पूरा महीना है, यह काफी अच्छा होगा। संतान पक्ष भी मजबूत होता हुआ नजर आएगा, ज्ञान में भी वृद्धि होगी आपके, और आप कुछ अपने जीवन में आगे आपने क्या करना है उसका कुछ सोचेंगे इस बार। वृषभ लगन वृषभ राशि दर्शकों, खास तौर पर यह अष्टम भाव में गोचर हो रहा है और सूर्यदेव की अष्टम भाव में स्थिति किसी भी प्रकार से शुभ नहीं मानी गई है। दर्शकों, स्वास्थ्य को लेकर, आपके मान सम्मान को लेकर थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। जो जातक जिनको हार्ट से प्रॉब्लम कुछ रहती है वह थोड़ा अपना ध्यान रखें इस समय में, पिता के साथ बनाकर रखें और अपनी ईगो को ज़्यादा अपने जो भी आप जिससे भी आप रिलेशनशिप रखते हैं उसके बीच में ना आने दें। तो थोड़ा आपने ध्यान रखना है। एक यहाँ पर बेनिफिट एक यहाँ आपको ये मिल सकता है कि आपको कहीं ससुराल पक्ष से कुछ भूमि, प्रॉपर्टी, मकान, वाहन की प्राप्ति का योग यहाँ पर दिखाई दे रहा है, और या फिर जो पुश्तैनी कुछ संपत्ति है आपके पास वह आपको प्राप्त हो सकती है, विरासत में कुछ आपको प्राप्त हो सकता है। ऐसा यहाँ पर योग एक पॉजिटिव बनता हुआ दिखाई देगा। मिथुन लगन मिथुन राशि के जो जातक हैं इनके लिए सूर्यदेव का जो गोचर है वह सेवेंथ हाउस में हो रहा है। ट्रैवलिंग करने के योग बनेंगे। आप अपने छोटे भाई बहनों के साथ, आस पड़ोसियों के साथ और कार्य क्षेत्र पर सहकर्मी कर्मचारियों के साथ भी अपने जो रिलेशनशिप है उसको अच्छा रखने का प्रयास करेंगे। उनसे आप मतलब एक लाभ ले पाएंगे। आपने आपके जो पार्टनर रहेंगे उनके साथ आपको बनाकर रखनी होगी, उनमें थोड़ा सा ईगो ज़्यादा रहेगा। ईगो के चलते आपकी रिलेशनशिप थोड़ी डिस्टर्ब हो सकती है, थोड़ा ध्यान रखें।
यहाँ पर जो आपके पार्टनर हैं उनमें ईगो ज़्यादा रहेगी, उसके चलते तो थोड़ा सा आपने ध्यान रखना है यहाँ पर। कर्क लगन कर्क राशि, ये जो जातक है इनके लिए छठे भाव में गोचर हो रहा है, यह इनके लिए एक लाभदायक स्थिति है। हालाँकि जो जातक खास तौर से जो सरकारी क्षेत्र से कुछ सर्विस प्राप्त करना चाहते हैं, कुछ सरकारी नौकरी चाहते हैं, इस समय में यदि वो प्रयास करते हैं और आपकी जन्म कुंडली में भी यह योग है तो आपको निश्चित तौर पर इस समय सरकारी पद की प्राप्ति के योग बनेंगे। धन को लेकर आपको थोड़ा सा कष्ट हो सकता है, धन की समस्या आपको घेरने को घेर सकती है, लेकिन कहीं ना कहीं लोन वगैरह अगर आपने कोई अप्लाई किया हुआ है तो वह आपका पास हो सकता है, आपको उस लोन आपको अप्रूव हो सकता है, आपको वह धन प्राप्त हो सकता है। सिंह लग्न सिंह राशि, आपका ज्ञान बढ़ेगा, बुद्धि बढ़ेगी, संतान पक्ष मजबूत होगा, आपका जो ध्यान है वह संतान की तरफ ज्यादा लगा रहेगा। लव रोमांस में भी वृद्धि होगी, लेकिन थोड़ी सी ईगो रहेगी, वो आपके कारण ही होगी, तो अपनी ईगो को थोड़ा सा आपने शांत रखने का प्रयास करना है। कन्या लगन कन्या राशि जो है इनके लिए जो है गोचर है, यह भूमि प्रॉपर्टी मकान वाहन पर थोड़ा खर्च करा सकता है, आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। विदेश के साथ कोई संबंध स्थापित करा सकता है, घर का कोई व्यक्ति फेमस हो सकता है, माता की प्रसिद्धि हो सकती है, और ख़ास तौर पर अपने जो आपके परिवार के सदस्य हैं उनमें थोड़ा सा ईगो की भावना जनरेट होगी। दर्शकों जो सूर्यदेव है ना, ये हैवी ईगो है, ये समझ लीजिए आप। तो जहां बैठेंगे वहां पर ईगो क्लैशेस रहते हैं, किसी भी भाव में बैठेंगे उस भाव से संबंधित रिलेटिव्स के साथ आपकी ईगो की प्रॉब्लम हो सकती है, ऐसा इसमें योग बनता है। चलिए बात करते हैं तुला लगन तुला राशि की। यहाँ जो स्थिति बनी हुई है बहुत ही शुभ है, बहुत ही सफलतादायक है। जैसा कि आपने वीडियो में थंबनेल में देखा भी होगा कि सफलता किनको मिलने वाली है, तो यह वह राशि है तुला लग्न तुला राशि। इनको आप मतलब छोटे भाई बहनों के माध्यम से लाभ होने के योग बनेंगे, इनकम में वृद्धि होने का योग बनेगा। जो भी आपकी इच्छाएं मनोकामनाएं पूर्ण होने का योग है वह आपके छोटे भाई बहनों के माध्यम से है। यदि छोटे भाई बहन आपके नहीं हैं तो आपके छोटे भाई बहन, यदि आप छोटे हैं तो आपके छोटे भाई बहन आने का योग बनेगा, ये समझ लीजिए। तो आपके जो कलीग्स हैं या फिर जो सहकर्मी अधीनस्थ कर्मचारी हैं उनमें भी वृद्धि होगी और वह आपको कॉपरेट भी करेंगे। प्रयास आप ज़्यादा करेंगे, मेहनत ज़्यादा करेंगे, जिसका मूलभूत उद्देश्य आपकी सिर्फ इच्छा होगी, इच्छा को कैसे भी पूर्ण किया जाए। बाकी छोटे भाई बहनों के माध्यम से यहाँ पर योग बनता है। वृश्चिक लगन वृश्चिक राशि के जो जातक हैं, आपने अपनी वाणी पर थोड़ा सा नियंत्रण बनाए रखना है। आई साइड को थोड़ा सा आपने देखना है, थोड़ा आई आईज को लेकर पुरुषों की दाहिनी आंख और स्त्रियों की बाईं आंख थोड़ी सी एलर्जी हो सकती है, थोड़ा ध्यान रखिएगा, इस समय में थोड़ा सावधानी रखनी है। और घर से, कुटुंब से आप अपने कैरियर को बढ़ाने का प्रयास करेंगे, यानी कि जैसे यूँ कह सकते हैं कि कुटुंबी जनों के माध्यम से कैरियर में इंप्रूवमेंट होगी। धनु लगन, धनु राशि के जो जातक हैं, यहाँ स्थिति बनी हुई है लगन के ऊपर। आपका जो माइंडसेट होगा, आपका जो सोचने का तरीका होगा, वह किंग के समान होगा, राजा के समान होगा। भाग्य का भी भरपूर साथ मिलेगा, सेहत में भी इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी, मध्यम रहेगी सेहत तो। और ख़ास तौर पर पार्टनर्स ही ईगो ज़्यादा रहेगी, अहंकार में वृद्धि ज़्यादा रहेगी, तो अहंकार आपने नहीं करना है, क्योंकि जो अहंकार है ये कहीं ना कहीं इंसान को एकदम अंधा कर देता है, आदमी देख नहीं पाता है कि क्या है, सही और गलत की पहचान नहीं कर पाता। तो ईगो से बचना है आपको। मकर लगन, मकर राशि के जो जातक हैं, यह थोड़ा सा सावधान रहें। यहाँ पर एक विपरीत नामक राजयोग का भी निर्माण होगा, जिसके चलते विषम स्थितियाँ देखने के बाद सफलता मिलने का योग बनेगा और खर्च की अधिकता ज़्यादा देखने को मिलेगी। खर्च होने के बाद ही कुछ काम बन सकते हैं। सरकार से भी कोई दंड मिल सकता है, जिसके चलते आपको कुछ पनिशमेंट हो, जिससे आपका थोड़ा खर्चा हो सकता है, ध्यान रखिएगा। कुंभ लगन, कुंभ राशि के जो जातक हैं, इनके लिए यह बहुत ही शुभ रहने वाला है समय। सफलता प्राप्त करने वाली यह राशि है चौथी तीसरे नंबर की। जैसे कि आपने वीडियो के थंबनेल में देखा कि चार को सफलता ज़्यादा मिलनी है, तो उनमें से कुंभ राशि भी एक है। पार्टनर का गेन हो सकता है, पार्टनर के माध्यम से लाभ हो सकता है और लाभ ही लाभ होता हुआ दिखाई देगा। सरकारी नौकरी की प्राप्ति के भी योग दिखाई देते हैं यहाँ पर, यदि आपकी कुंडली के अंदर योग है। दर्शकों, यह गोचर की स्थितियां बनती रहती हैं, बिगड़ती रहती हैं। यदि कुंडली के अंदर आपके योग है तो उस गोचर की स्थिति जब बनती है तो उसमें वह चीज़ घटना घट जाती है और आपको उस चीज़ की प्राप्ति हो जाती है। सोशल सर्कल में भी बड़े लेवल के लोग आपके सोशल सर्कल में बढ़ते हुए नजर आएंगे। मीन लगन, मीन राशि के जो जातक हैं, इनके लिए यह यह राशि भी सफलतादायक राशि है। इनको भी सफलता प्राप्त होने वाली है बड़ी जबरदस्त। कोई भी कंपटीशन इंटरव्यू होगा सरकारी क्षेत्र से नौकरी प्राप्त करने के लिए, तो सरकारी नौकरी की प्राप्ति के योग जबरदस्त बनेंगे, बहुत जबरदस्त बनेंगे। आप सिर्फ मेहनत करिएगा, लाभ आपको जरूर मिलेगा। सरकारी क्षेत्रों से लाभ होने का योग बनेगा। पिता का लाभ हो सकता है, पिता मतलब पिता को लाभ हो सकता है और आपकी ट्यूनिंग भी अच्छी होगी। आपकी बॉस सीनियर्स के साथ संबंध अच्छे होते हुए नजर आएंगे। दर्शकों, यहाँ पर एक सबसे बड़ी बात है कि थोड़े ईगो के क्लैशेस रहते हैं, माता पिता के साथ थोड़े से वियोग के योग भी बन सकते हैं, यानी कि आप कहीं दूर जा सकते हैं कैरियर को लेकर, या फिर हो सकता है आपकी उनके साथ इतनी ना निभे, क्योंकि सूर्यदेव जब भी टेंथ हाउस में आते हैं तो व्यक्ति को व्यावसायिक तौर पर बड़े ऊंचे लेवल पर ले जाते हैं दर्शकों। हालांकि यह मुद्दा नहीं है इस गोचर फल में यह बताने के लिए, फिर भी मैं आपको आपकी नॉलेज के लिए बढ़ाना चाहता हूँ। यदि जिस किसी जातक की कुंडली में सूर्यदेव दशम भाव में बैठे हैं तो यह समझ लेना वह बहुत बड़े लेवल पर जाने की काबिलियत है उस बंदे में, वह जा सकता है बहुत आगे और व्यावसायिक तौर पर तो बहुत आगे निकल सकता है। लेकिन उसके संबंध माता पिता से इतने सही नहीं रहते, क्योंकि सूर्यदेव एक क्रूर ग्रह है।
क्रूर ग्रह हैं तो जब भी टेंथ हाउस में बैठेंगे उस स्थान की थोड़ी हानि भी करते हैं उस रिलेटिव के साथ। और जो टेंथ हाउस है वो हमारी जो पाश्चात्य जो वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी है उसके हिसाब से पिता का घर है। और जब सामने सप्तम भाव अपनी सप्तम दृष्टि से देखेंगे तो माता के घर को देखेंगे, तो वहाँ थोड़ी सी क्लैशेस बनते हैं। तो बाकी ओवरऑल तरक्की के चांसेस बहुत ज़्यादा बनते हैं। कई बार ऐसे जातकों को देखा गया कि मान सम्मान की प्राप्ति भी इतनी नहीं हो पाती जितना मर्जी कोई अच्छा कार्य कर लें, बाद में होती है जब वह नहीं रहते। चलिए फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक बने रहे आप हमारे चैनल के साथ। हरिओम हरिओम हरिओम।